Examraaz channel में आपका स्वागत है। मैं आज आप लोग को बताने वाला हूं कि UKPSC Uttarakhand UK Police Sub Inspector Civil Police Intelligence Fire Station Second Officer and Platoon Command Recruitment 2024 online form 222 post के लिए आ चुका है। इस फॉर्म को किस तरीके से ऑनलाइन करना है पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट का नाम लिखा है Police Sub Inspector and Fire Station Second Officer and और यहाँ पर लिखा हुआ है प्लेटनो कमांडर। यहाँ पर देख सकते हैं कि दोस्तों टोटल 22 पद हैं। इस फॉर्म को किस तरीके से ऑनलाइन करेंगे Uttarakhand Police Sub Inspector and Other Recruitment को। तो यहाँ पर हम बता दें एक क्राइटेरिया जो रखी गई है एज की 21 से 28 साल है। आप यहाँ पे एलिजिबिलिटी भी देख सकते हैं, अलग अलग अकॉर्डिंग दी गई है। तो चलिए हम इस फॉर्म को फिल करके बताएंगे। और यहाँ पर अगर नोटिफिकेशन की बात की जाए तो आप अगर comment बॉक्स में comment करेंगे तो मैं नोटिफिकेशन भी इसका अलग से रीड आउट कर दूंगा, लेकिन हम अभी फॉर्म को फिल करके बताएंगे। तो यहाँ पर ऑनलाइन का लिंक दिया हुआ है, क्लिक here पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। Uttarakhand Public Uttarakhand Public Service Commission online application portal ये है। तो यहाँ पर आएंगे तो ऊपर वाले टॉप वाले में देख लीजिए, यहाँ पे डेट आपका स्टार्टिंग इकतीस एक दो हज़ार चौबीस है और बीस दो दो हज़ार चौबीस को यह लास्ट है। तो यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आपका न्यू विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जैसे ही विंडो ओपन होगा आप यहाँ देख सकते हैं इसका डेट अगेन शो होता है। आपको क्या करना है, एडवर्टाइज अगर मैं एडवर्टाइजमेंट लिंक देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो स्क्रॉल डाउन करिएगा। यहाँ पर बताया गया है कि पहले रजिस्ट्रेशन करना है, फिर एजुकेशन डिटेल, फिर उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट, फिर उसके बाद फाइनल सबमिट, उसके बाद आपको यहाँ पर बताया गया है प्रिंट एप्लीकेशन कर लेना है। तो इस तरीके से आपको बताया गया है। और अगर आप यहाँ पर इनकी क्राइटेरिया कैटेगरी के बारे में बताया गया है, रीड आउट करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन हम online form फिल करके बताएंगे। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। जैसे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन देना है आपको, अपने अकॉर्डिंग जो भी आपकी डिटेल है फिल करना है। चलिए हम यहाँ पे पहला वाला पॉइंट पढ़ के बता देते हैं आपको क्या पॉइंट पूछा गया है। इसमें पूछा जा रहा है कि तिरालीस ऑब्लिक उत्तराखंड में जो भर्ती आई थी 2022 में तीन एक दो हज़ार बाईस से सब इंस्पेक्टर की पब्लिश की गई थी। विज्ञापन के अकॉर्डिंग तीन एक दो हज़ार बाईस को ये किया गया था। तो क्या आप इसमें ऑनलाइन किए थे, उप निरीक्षक के जो पद आए थे? अगर आपने online form किया था यस पे क्लिक करेंगे, नहीं किया था तो नो पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही नो पे क्लिक करेंगे तो आपसे अगला पॉइंट पूछा जा रहा है कि क्या आप how how your complete three years regular service on post of home guard, क्या आप तीन वर्ष नियमित सेवा पूर्ण कर लिए हैं? यस या नो अपने अकॉर्डिंग फिल कर लेंगे। और आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे आना है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कैंडिडेट का हाई स्कूल में जो भी नाम होगा वो यहाँ पे फिल कर लेंगे। फिर अगेन आपको यहाँ पे जैसे मैं यहाँ फिल कर लेता हूँ, जैसे ही फिल करेंगे अगेन यहाँ फादर नेम मांगा जाएगा, जो भी आपका फादर नेम होगा यहाँ पे फादर नेम फिल कर लेंगे। चलिए मैं यहाँ फिल कर लेता हूँ।
और फिर अगेन यहाँ पे जो भी डेट ऑफ माता का नाम होगा आप माता का नाम यहाँ पे लिखेंगे। फिर अगेन आपको यहाँ पे डी ओ बी लिखना है, अपने अकॉर्डिंग कैलेंडर के अकॉर्डिंग मेंशन करना चाहते हैं कर सकते हैं, या आप टाइप भी करना चाहते हैं तो बताया गया है D D M M four Y के अकॉर्डिंग फिल होगा। तो चलिए हम यहाँ पे जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ फिल कर लेते हैं। नहीं फिल हो रहा है तो यहाँ पर हम कैलकुलेटर का सहारा लेंगे और जो भी जिस भी उम्र में जिस भी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आते हैं वहाँ पे डेट ऑफ बर्थ हम फिल कर लेते हैं। चलिए हम जैसे ही आप डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ से हो जाता है कि आपके 1 जुलाई 2024 से 28 साल 11 मंथ हुआ है। तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका जेंडर है जेंडर को चूज करेंगे। अगेन आपको मैरिटल स्टेटस चूज करना है, मैरिड अनमैरिड जो भी है आपको चूज कर लेना है। जैसे ही आप अपने एक अकॉर्डिंग जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन देंगे इंडिविजुअल, अगेन आपको आना है नेशनैलिटी की जो भी आपकी जानकारी है वो देना है। आपको नेशनैलिटी में आप इंडिया से बिलोंग करते हैं तो आपको इसको सिलेक्ट करना है और स्क्रॉल डाउन कर लेना है। आपको अगर आप तिब्बत शरणार्थी जो 1 जनवरी दो उन्नीस सौ पैंसठ से पहले भारत आए थे, इसको अगर तिब्बत के अकॉर्डिंग आप आ, एक आए थे तो यस इसको टिक करना, नहीं आए तो इसको छोड़ देना है, कोई दिक्कत नहीं है। अगला पूछा गया है भारत के मूल निवासी जिन्हें पाकिस्तान एवं बर्मा, श्रीलंका एवं कन्नौजिया योगुड़ संयुक्त गणराज्य तने पूछा जा रहा है, इनसे आप संपर्क रखते हैं या आपके पहले संपर्क था, यस या नो, इस पर आपको अगर आप संपर्क था तो इस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो आप इसको छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आपसे पूछा जा रहा है रिक्वायर्ड एलिजिबिलिटी। अब यहाँ पर आपको पहले पूछा जा रहा है, पहला वाला जो पॉइंट पूछा जा रहा है, क्या आप रजिस्टर हैं district employee officer locate in Uttarakhand state में, यस या नो अपने अकॉर्डिंग आपको फिल कर लेना है। अगर हैं तो यस पे क्लिक करेंगे और नहीं है तो नो छोड़ देंगे। क्या आप किसी नौकरी में कार्यरत हैं, यस या नो अपने अकॉर्डिंग आपको फिल कर लेना है। आगे आपसे पूछा जा रहा है, अभी आगे आपसे पूछा जा रहा है क्या आप जो हाई स्कूल और इंटर किए हैं उनके समकक्ष उत्तराखंड से हैं, बिलोंग कर स्थित में पढ़ रहे थे, यस या नो अपने अकॉर्डिंग अगर पढ़ रहे हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। आगे आपसे पूछा जा रहा है, आपको अपने अकॉर्डिंग चौथा वाला पॉइंट पूछा गया है। आगे जो पूछा जा रहा है, क्या आप, क्या आप या आपके माता पिता जो हैं उत्तराखंड राज्य में सेवारत सशस्त्र बलों या अर्धसेना वर्ग के नियमित कर्मचारी हैं जिनकी सेवा उत्तराखंड राज्य के बाहर स्थानांतरित किया जा सकता है, यस या नो अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। अगर यस करेंगे तो स्थानांतरित किया जाएगा, नो करेंगे तो नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको चूज कर लेना है। आगे आपसे पूछा जा रहा है क्या आप अपने माता पिता, क्या आप अपने माता पिता राज्य के अर्ध सरकारी संगठन नियमित कर्मचारी हैं जो नियमित सेवा कर रहे हैं या तो जिनकी सेवा उत्तराखंड राज्य से बाहर स्थानांतरित किया जा सकता है, यस या नो अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेंगे। आपको यहाँ पे अगला वाला जो पॉइंट पूछा गया है, अगला जो पॉइंट पूछा जा रहा है कि आप क्या आपके जीवन साथी या आप उत्तराखंड या आपके माता पिता जो है उत्तराखंड सरकार के अकॉर्डिंग लोक सेवा एवं कर्मचारी हैं जो उत्तराखंड राज्य के नियमित रूप से काम कर रहे हैं और जिनकी सेवा उत्तराखंड बाहर स्थानांतरित किया नहीं जा सकता है, तो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे यस या नो चूज कर लेंगे। अगर आप किया जा सकता है तो आप यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है अगला पॉइंट पांचवा वाला कि क्या आप उत्तराखंड के अस्थायी निवासी हैं लेकिन आजीविका शिक्षा उत्तर उत्तराखंड से बाहर कर रहे हैं, यस या नो अपने अकॉर्डिंग फिल कर लेंगे। अगर आप उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं, निवासी हैं, तो यस पे क्लिक करिएगा, और जो आपकी उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं यस या नो अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। अगला जो पूछा जा रहा है कि जी क्या आपका जीवन साथी माता पिता स्थानीय निवासी हैं जो है उत्तराखंड के आजीविका शिक्षा उद्देश्य के लिए बाहर काम कर रहे हैं, यस या नो अपने रिकॉर्डिंग यहाँ पे इसको भी सिलेक्ट कर लेंगे। आपसे पूछा जा रहा है क्या अगला वाला जो पॉइंट डोमोसाइल डिटेल आपको फिल करना है, आप उत्तराखंड के अधिवासी हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो आप नो के क्लिक कर देंगे। स्क्रॉल डाउन करिएगा, जो भी कैटेगरी आपकी है आपको कैटेगरी सिलेक्ट कर लेना है। चलिए हम कैटेगरी सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही क्लिक कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे अगेन आपको यहाँ पर जो भी आपका जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र है जिन्हें जिन्हें जारी किया है आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे उनका नाम दिया गया है होगा, आप यहाँ पे लिख लेंगे। यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो भी उत्तराखंड के निवासी हैं उनके अकॉर्डिंग जो भी डोमिसाइल सर्टिफिकेट पे जो, जो जिस, जिस जिन्होंने साइन किया है, जैसे कि district collector, additional district magistrate, city district magistrate, deputy district magistrate, sub divisional officer या तहसीलदार, और भी इसमें नाम दिए गए हैं जिन्होंने साइन किया है, तो आप वहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। और जैसे सेलेक्ट करेंगे फिर उसके बाद यहाँ पे इशू जारी करने की तिथि दी गई है, जो निवास प्रमाण पत्र है, निवास प्रमाण पत्र जब भी की जारी हुई है आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे। जैसे ही मेंशन करेंगे अगेन आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर मांगा जाएगा और यहाँ पे आपको जारी करने वाले ज़िले के यहाँ पे अगेन आपको जिला मांगा जाएगा, जो भी जिला है आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे वाले सर्टिफिकेट नंबर डाल देना है। आगे आपसे पूछा जा रहा है क्या आप पीएच कैंडिडेट हैं, अपने अकॉर्डिंग यस या नो पे क्लिक करेंगे। क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं, एक्स एक्स सर्विसमैन है तो यस या क्या आप भूतपूर्व सेना रह चुके हैं, यस या नो अपने अकॉर्डिंग क्लिक कर लेंगे। आगे आपसे पूछा जा रहा है क्या आप फ्रीडम फाइटर हैं, यस या नो अपने अकॉर्डिंग क्लिक कर लेंगे। आगे वाला जो पॉइंट है आपका पूछा जा रहा है, आगे वाला जो पूछा जा रहा है क्या आप अनाथ हैं जो सरकारी कर एवं उत्तराखंड राज्य में स्थायी निवासी कर रहे हैं, ऐसे बच्चे जिनके दायित्व तो माता पिता दोनों के बच्चे के जन्म के 21 वर्ष के अवधि के भीतर यहाँ पे देख सकते हैं कि हो गई है। अनाथ बच्चे क्या उत्तराखंड में महिला सशक्ति एवं विकास विकास के अंतर्गत कार्यरत पंजीकृत स्वेच्छा गृहों में रह रहे हैं, यस या नो अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लेंगे। फिर उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो क्राइटेरिया सेलेक्ट की गई थी आपने यहाँ शो होता है। फिर अगर आपको यहाँ पे ईमेल आईडी देना है, अगेन आपको ईमेल आईडी कंफर्म कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे ईमेल आईडी मेंशन कर लेता हूँ।
ईमेल आईडी लिखने के बाद ईमेल आईडी कंफर्म कर लेंगे। अगेन आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर मेंशन करना है, जो भी मोबाइल नंबर मेंशन करेगा अगेन आपको कंफर्म मोबाइल नंबर फिल करके अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। चलिए मैं यहाँ फिल कर लेता हूँ। यहाँ पे आने के बाद आपको प्रेजेंट एड्रेस फिल करना है, जैसा कि आप लोग जानते हैं। आप स्टेट सेलेक्ट करिएगा और फिर उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लगता है। और यहाँ पे ऊपर आपको जो भी लिखा लाइन वन में अपना विलेज मेंशन कर लेना है। और फिर इसके बाद अगेन आपको पोस्ट में जो आपका पोस्ट लिख करके आप मेंशन कर सकते हैं। फिर इसके अगेन आपका जो भी सिटी है, गांव है, कस्बा है, वो लिख देंगे। फिर एरिया का पिन कोड मेंशन कर देंगे। अगेन आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। अगर परमानेंट और यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो चेक चेक मार्क कर देंगे। ऐसे ही दोस्तों चेक मार्क करेंगे, आपकी डिटेल ऑटोमेटिकली यहाँ फिल हो जाएगी। अगेन आपसे पूछा जा रहा है प्लेस ऑफ फॉर्म भरने का स्थान, कहाँ से आप फॉर्म फिल करने हैं, अपना स्थान यहाँ पे लिख देंगे। चलिए मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। जो भी विलेज है अपना लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग एक पासवर्ड दर्ज करना है। पासवर्ड आपको बताया गया है पासवर्ड कैसा होना चाहिए। इसमें बताया गया है लेटेस्ट अपर वन के अपर केस होना चाहिए, वन लोअर केस होना चाहिए, वन नंबर होना चाहिए एंड स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। आपको यहाँ फोर कैरेक्टर के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अब बताया गया आठ से बीस बीस कैरेक्टर के बीच होना चाहिए। तो यहाँ पे जैसा कि कैपिटल ए हो गया, कैपिटल कैपिटल ए हो गया, small B small C at the rate one two three four, इस तरीके से आप मेंशन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो भी बनाना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग पास पासवर्ड फिल कर लेंगे। फिर कंफर्म पासवर्ड करेंगे। जो भी कैप्चर शो हो रहा है यहाँ पे कैप्चर फिल करके सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों हमने फिल किया उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आपको अपने अकॉर्डिंग जो भी आपकी डिटेल है वेरीफाई कर लेना। अगर आपका सब कुछ सही लगता है फिर उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पर अगर आपको सब कुछ सही लगता है तो यहाँ पर आपको इस पर ट्रिक करना है। अगर आपको लगता है कि आपका कुछ गलती है तो आप यहाँ पे इसको ट्रिक करके सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो हम पहला मेरा सब कुछ सही है तो सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बताया गया है कि आपकी जो सर्टिफिकेट जैसे ही सबमिट होगा यहाँ पर आपको अगला पेज लॉगिन का आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पे आप, आपको लॉगिन करने के लिए ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर के अकॉर्डिंग और पासवर्ड डाल करके यहाँ पे जो भी कैप्चर हो रहा है कैप्चर फिल करके सबमिट पे क्लिक कर देना है। चलिए हम यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल लेते हैं और जो भी पासवर्ड है पासवर्ड डाल करके कैप्चर फिल कर लेते हैं। तो हमने डिटेल डाली, उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका पेज ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। हमारी अब यहाँ पे एजुकेशन डिटेल फिल की जाएगी, फिर उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट, उसके बाद यहाँ पे मेक पेमेंट करेंगे। तो हम स्क्रॉल डाउन करते हैं। अगेन आपको यहाँ पे पद का ऑप्शन दे रखा है, किस पद के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, पद को यहाँ पर देख सकते हैं, सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप इसको जो जो आप पद सेलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं, आप सभी करना चाहते हैं कर सकते हैं, लेकिन आपकी क्राइटेरिया होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको यहाँ पे सभी पद मैंने सेलेक्ट कर लिया है। जो भी आपकी क्राइटेरिया हो उसको पद सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे आना है आपको एजुकेशनल डिटेल फिल करनी है। अब आपको पहले बारी बारी से आपको यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे आपको डिटेल फिल करने के लिए पहले तो आपको जो भी पहले फर्स्ट आपने किया था हाई स्कूल, हाई स्कूल का नाम लिखेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आपको हाई स्कूल, हाई स्कूल जैसे सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आ जाएगा। यहाँ पे यूनिवर्सिटी आपको मेंशन कर लेना है कि आप किस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग आपने पढ़ाई की थी। चलिए उत्तर प्रदेश में मैंने की थी तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेंगे। फिर उसके बाद बोर्ड का नाम लिख लेंगे, जो भी बोर्ड था। तो यहाँ पर बोर्ड का नाम यहाँ पे बहुत सारा शो होता है। जो भी बोर्ड आप जिस बोर्ड से आपने पढ़ाई की थी आपको उस बोर्ड से सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैंने सेलेक्ट कर लिया। अगेन आपको यहाँ पे पासिंग उत्तीर्ण वर्ष चूज करना है। चलिए मैं पासिंग उत्तीर्ण वर्ष चूज कर लेता हूँ। अगेन आपको यहाँ पे सब्जेक्ट मेंशन करना है, high school subject. High school subject ऐसे लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अंक का प्रकार डालना है। अंक का प्रकार जिस भी जैसा प्रकार था C G P, S G P, grade या मार्क, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे मेंशन कर लेंगे। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे प्राप्तांक लिखना है, जितना भी आपने प्राप्त किया हुआ था। और अगेन आपको यहाँ पर अपना जो भी मैक्सिमम मार्क था आपको फिल कर लेना है। जैसे मैक्सिमम मार्क फिल करेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ पे परसेंटेज आ जाएगा। फिर उसके बाद ऐड एडिशनल क्वालिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही ऐड क्वालिफिकेशन पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं आपकी जो हाई स्कूल की डिटेल है यहाँ फिल हो चुकी है। अगेन आपको यहाँ पे इंटरमीडिएट की डिटेल फिल करनी है। चलिए इंटरमीडिएट की डिटेल फिल कर लेते हैं। ऑटोमेटिकली इंटरमीडिएट टेंथ ट्वेल्व आ जाएगा। यहाँ पर आपको यूनिवर्सिटी का नाम लिखना है। इंटरमीडिएट आपने कहाँ किस स्टेट से की थी, जिस भी स्टेट से किया था वो स्टेट नाम लिखेंगे। फिर अगेन आपको यहाँ पे आना है। आने के बाद जिस स्टेट के अकॉर्डिंग आपने पढ़ाई की थी उस स्टेट के बोर्ड का नाम लिखना है। अगेन आपको यहाँ पे ईयर का नाम मेंशन कर लेना है। ईयर मेंशन करने के बाद जो भी आपका सब्जेक्ट था, एग्रीकल्चर, आर्ट, कॉमर्स, जो भी था अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। मैक्सिमम मार्क किस टाइप के आपका प्राप्त हुआ था, मार्क क्या, C G P, S G P अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे मैक्सिमम आपने प्राप्त कितना मार्क पाया था और कितना नंबर में से पाया था आपको यहाँ पे मेंशन करेंगे, ऑटोमेटिकली परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगा। और फिर ऐड क्वालिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। जैसे ऐड क्वालिफिकेशन पे क्लिक करेंगे आपकी डिटेल नीचे शो हो जाती है। अगेन आपको क्वालिफिकेशन, आपको जो भी आपकी डिग्री है, सर्टिफिकेट है, डिप्लोमा है, ग्रेजुएशन है, आपको यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो ग्रेजुएशन जो आपने कर रखा था ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लेंगे। फिर डिग्री का नाम लिख लिखेंगे जो भी आपने कर रखा था। अरे यहाँ पे आपको डिग्री का नाम दे रखा है, अपने अकॉर्डिंग नाम लिख देंगे। फिर उसके बाद जिस भी स्टेट से आपने कर रखा था आपको स्टेट का नाम यहाँ पे मेंशन कर लेना है। स्टेट का नाम लिखने के बाद स्टेट के अंदर जितने भी आपके कॉलेज हैं वो आपका नाम शो होता है, आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे आपको इशू डेट आपसे पूछी जाएगी। तो यहाँ पर जिस भी डेट में आपकी मार्कशीट इशू हुई है आपको यहाँ पे मेंशन कर लेना है। यहाँ पे बताया गया है आपको क्या दर्ज कर लेना है। यहाँ पे D D M M four Y के अकॉर्डिंग फिल करना है। चलिए मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ।
जैसे ही फिल करेंगे यहाँ पर आपको फाइनल सब्जेक्ट में जो भी आपका सब्जेक्ट था अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। चलिए मैं केमिस्ट्री था तो केमिस्ट्री सेलेक्ट कर लूँगा। फिर उसके बाद सेकेंड सब्जेक्ट क्या था आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे सेकेंड सब्जेक्ट चूज करेंगे फिर उसके बाद थर्ड सब्जेक्ट आपका क्या था आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। चलिए मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगेन आपको यहाँ अंक का प्रकार चूज करना है, मार्क पाए थे हम या आप C G P S G P A के अकॉर्डिंग थे, आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको अगर मार्क्स सेलेक्ट करेंगे तो कितने मार्क का आपका था वो आपको फिल कर, कितना नंबर पाए थे आपने, तो आपको मैंने यहाँ जो, जो भी नंबर आप प्राप्त किए थे वो आपको नंबर मेंशन कर लेना है। और मैक्सिमम कितना नंबर का था वो आपको फिल कर लेना है। जैसे मैक्सिमम नंबर फिल करेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ परसेंटेज कैलकुलेट होके आ जाएगा। फिर उसके बाद ऐड क्वालिफिकेशन डिटेल पे क्लिक करेंगे, आपकी डिटेल यहाँ सेव हो जाएगी। आपको और भी डिग्री अगर आप जोड़ना चाहते हैं, जो भी क्वालिफिकेशन आपके पास एक्स्ट्रा है जोड़ सकते हैं, जो कि प्रमोशन के लिए वक्त काम आता है, जोड़ना चाहते हैं आप मेंशन कर सकते हैं। आगे जो पूछा जा रहा है कि क्या आप प्रदेशी सेना में न्यूनतम दो वर्ष तक सेवा कर रहे थे, यस या नो, अपने अकॉर्डिंग क्लिक कर लेंगे। आपसे पूछा जा रहा है एनसीसी आपने कर रखा है, यस या नो, अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। आपसे पूछा जा रहा है क्या आपको रिलेस जो है आपकी, क्या आपको ऊंचाई सीना या माप में छूट चाहिए, यस या नो, अपने अकॉर्डिंग छूट कर लेंगे। यहाँ पे आगे जो पूछा जा रहा है परीक्षा केंद्र, आपको प्रेफरेंस देना है कि कहाँ पर आप पहले आप परीक्षा देना चाहते हैं, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं जो भी जहाँ पे इनका परीक्षा केंद्र बना हुआ है उसमें से आप जो भी चूज करना चाहते हैं चूज कर सकते हैं। फिर प्रेफरेंस आपको देना पड़ेगा, अगेन कहाँ पे दूसरा देना चाहते हैं आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे अगेन आपको यहाँ पे तीसरा वाला पॉइंट आ जाएगा। अगला पॉइंट, क्या आपके खिलाफ कोई अपराध मामला लंबे समय से चल रहा है, यस या नो, अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। आगे आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप उत्तराखंड you, UPSC अन्य सेवा लोक आयोग द्वारा परीक्षा चयनित के वंचित या ब्लैक लिस्टेड है, यस या नो, अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। अगेन आपको यहाँ पे आईडी प्रूफ आपको देना पड़ेगा, जैसे कि आप आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो, पैन कार्ड हो सकता है, पासपोर्ट है, आपको यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट अटैच करना पड़ेगा। चलिए मैं आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगेन आपको आधार नंबर लिखना है और यहाँ पे ऐड कंटिन्यू, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ऐड करेंगे ऑटोमेटिकली आपका नेक्स्ट पेज आ जाएगा अपलोड इमेज का। अपलोड इमेज पे आने के बाद यहाँ पर आपको दोस्तों फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो की जो क्राइटेरिया है बताई गई है कि आपकी क्राइटेरिया कितनी होनी चाहिए। यहाँ पे दोस्तों फ़ोटो बताया गया है, आपका कलर होना चाहिए, कलर आपको होता है न्यूनतम रंगीन फोटोग्राफ होना चाहिए, साफ चेहरा आपका दिखना चाहिए। और यहाँ पे क्राइटेरिया बताया गया है 150 डब्लू और यहाँ से 200 दो सौ एच इतने का आपका होना चाहिए तो भी आपका अपलोड होगा। तो यहाँ पर इस तरीके का जो पिक्सल है किस तरीके से आपको बनाना है, अगर आपको बनाना नहीं आता तो आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं, पूरा तरीका बताएंगे। अगर आप बनाने के लिए यहाँ पर देखिए जैसे क्लिक है टू व्यू, व्यू स्टेप बताया गया है किस तरीके से आपका अपलोड किए बनाया जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर आपको बता देते हैं किस तरीके से आपको बनाना है। आपको पेंट ओपन कर लेना है पहले दोस्तों, क्योंकि आपको यहाँ पे जो भी आपका क्राइटेरिया है उसके अकॉर्डिंग आपका जब तक बनाएंगे नहीं तब तक आपका फ़ोटो और साइन अपलोड नहीं होगा। बहुत सारे कैंडिडेट परेशान हो जा रहे हैं कि सर मैं बना नहीं पा रहा हूँ, तो यहाँ पे पेंट ओपन कर लेना है आपका। जहाँ पर ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपका जहाँ पर जो आपने फ़ोटो आपका फ़ोटो है वो आप चूज कर लेंगे। चलिए मैं यहाँ चूज कर लेता हूँ। जैसे ही दोस्तों फ़ोटो और साइन अपलोड आपका रिक्वायर हो जाएगा, अपलोड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं फ़ोटो और साइन आपकी आ चुकी है। डिटेल वेरीफाई कर लीजिएगा। वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको चेक मार्क करना है। यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आपके द्वारा जो भी आपकी डिटेल दी गई है सब कुछ सब पड़ चुकी है, स्वीकार करते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है। और आगे आपसे जो पूछा अगला पॉइंट, या आपको घोषणा करते हैं कि जो भी आपके द्वारा जो जानकारी दी गई है आपके द्वारा सही और सत्य पाई जाती है। असत्य पाने जाने पर आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आप सहमति देना चाहते हैं यस पे क्लिक भी टिक मार्क कर देंगे। जैसे ही टिक मार्क करेंगे तो उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। अगर आपको लगता है कि आप कुछ में कुछ कुछ गलती हुई है तो आप यहाँ पे बैक एडिट पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए हम प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। इस पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर बताया गया है कि आपको यहाँ पे in case payment debit and credit payment confirm page and do not to make fresh payment. अगर आप पेमेंट कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे आप बताया गया चौबीस घंटे से पाँच से चौबीस घंटे तक, पाँच मिनट से लेकर चौबीस घंटे तक वेट करना पड़ेगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट कर लेना है। आपको घबराना नहीं है दोस्तों, जो भी आपका पेमेंट कटेगा आपका फाइनल सबमिट हो जाएगा। अगर डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग किसी के मोड के अकॉर्डिंग आप पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे अगेन आपको यहाँ पे प्रिंट पेमेंट करना चाहते हैं कर सकते हैं, और अगर प्रिंट पेमेंट एप्लीकेशन पे जाना चाहते हैं इस पर क्लिक करेंगे। प्रिंट एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर कैंसिल माई एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। आपको अपने अकॉर्डिंग जो भी सुविधा है आप कर सकते हैं। यहाँ पे हम चलिए पेमेंट कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे फीस एक्सपेक्टेड बताया जाता है और यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन पे जो आप करेंगे और your fees expected बताया जाता है। तो इसका मतलब जो है जो क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग दोस्तों जो क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग है उसके अकॉर्डिंग कोई भी पेमेंट नहीं लग रहा था, हमारा फाइनल सबमिट हो चुका है। तो इस तरीके से आपको उत्तराखंड आयोग का फॉर्म किस तरीके से फिल करना है हमने कंप्लीट प्रोसेस बता दिया। चैनल पर नए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको कोई भी फॉर्म फिलअप करते समय प्रॉब्लम होती है आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं। तो चैनल पर नए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, thank you दोस्तों, बाय।